नमस्कार मैं हूँ सना फिरोज स्वागत है आपका सिरी पोस्ट लाइव में इंडियन रेलबे की ट्रेन अक्सर लेट होती है जैसे सडक पर जाम लगने की आशांका रहती है वैसे ही ट्रेन के लेट होने का भी अंदेशा बना रहता है लेकिन असली परिशानी तब होती है जब आपको दो ट्रेन में सफर करना हो और पहली ट्रेन की चकर में दूसरी ट्रेन चूट जाए अब भारतीय रेल आपको ट्रेन तो वापस लान नहीं सकती लेकिन पहली ट्रेन लेट होने की वज़े से आपकी दूसरी ट्रेन का पैसा ज थिती में अब PNR नंबर जारी करेगा। इस नए नियम के बाद यात्रियों को पहरी ट्रेन के देर होने की वज़े से अगली ट्रेन के छूट जाने पर बिना किसी चार्ज के आगे की यात्रा रत करने का इजाज़त मिलेगी। ये नियम सभी क्लास पर लागू भी होगा। जब आप ट्रेन की टिकेट बुक करते हैं तो आपको एक PNR नंबर मिलता है। ये PNR नंबर एक यूनी कोड है जिससे आपकी ट्रेन और आपकी जानकारी का पता चलता है। अगर आपने दो प्रेन बुक की है तो आपकी नाम पर दो PNR नंबर जनरेट होंगे। हाल ही मे भारतिय रेल्वे ने नियम में बदलाव भी किये हैं। दो PNR को लिंक करने का आसान तरीका बताया है। फिर चाहे आपने टिकेट ओनलाइन बुक की हो या काउंटर पर। ऐसा करने से पेसेंजर को पहले के मुकाबले आसानी से रिफर्ड मिल जाएगा। आई ही अब अफिस से मिल जाएगा। दूसरा, अगर आपने काउंटर से रिजर्वेशन के टिकेट ली है तो पहली ट्रेन आने के असल टाइम के तीन घंटे के अंदर आप अपनी दूसरी ट्रेन को कैंसल करा सकते हैं। रिफर्ड का पैसा आपको काउंटर पर ही मिल जाएगा। तीस बताएंगे। फिलाल के लिए इतना ही बने रहे हमारे साथ देखते रहे सिटी पोस्ट लाइव। नमस्कार।